कि फीमेल फेंटासी के बारे में मैं आज बातचीत करने वाला हूं मिरा नाम है डॉक्टर दीपक करकर में मनोविकार सेख्स रोग सम्मोहन तथा व्यसन अम्मुक्चित अजन्यों महाराष्ट में आकोला में पिछले साहती साल से प्रैक्टिस कर रहा हूं फीमेल फेंटासी क्या मतलब क्या होता है कि फीमेल महला सेक्स और किसी के साथ में कर रहे हैं अभी वह अक्यली जब होती है तभी वह कलपना करके हस्तमेतुन कर रही है क्लाइट्रोल स्टिमूलेशन कर रही है और किसी के साथ में वह कालपनिक संभोग करने का एंजॉयमेंट कर रहे हैं ऐसा भी होता है दूसरा यह होता है कि अपने पती के साथ में सेक्स कर रही है मगर कलपा ना कर रही है कि और किसी के साथ में सेक्स कर रही है वह boyfriend के साथ में या कोई male partner इसाथ में sex कर रही है मगर वो fantasize और किसी का कर रही है अब यह क्यों होता है होने के कारण common है कि वो उसको जो जिसके भी साथ वो sex कर रहे है उसके साथ में भी उसको enjoy नहीं कर रही है उसको उतना excitement नहीं आ रहा है बोरियत लग रही है हो सकता है कि उसको आकरमक partner चाहिए वो partner आकरमक नहीं है तो ऐसा fantasy कर रही है और कोई partner आकरमक है और आकरमक है और आकरमक six कर रहा है हो सकता है कि वो उसको इतना मज़ा नहीं आ रहा है तो और कोई partner है उसके साथ में वो बहुत enjoy कर रही है और वो पार्टनर उसको बहुत enjoyment ने रहा, ऐसा बहुत कलपना कर सकती है, अब यह कौन हो सकता है, फेंटासी में, कालपनिक संभूग में पार्टनर कोन हो सकता है, एक तो उसका ex-boyfriend हो सकता है, हो सकता है कि अभी का boyfriend हो सकता है, जो अभी चालो है boyfriend, मगर मतलब extra married relationship है, और उसक साथ में he sex कर रहे हैं, कल पना कर सकती है, यह स्टाफ में से कोई है, या फिर कोई film का hero है, actor है, उसके साथ में या कोई भी ऐसा वेक्ती कि जिसके साथ में उसको अच्छा लगता है, वो fantasize कर सकती है, अभी इसमें female ने क्या शादानी परत नहीं है, गलत है क्या ? गलत बिल् बोलने का नहीं है यह तो फिर जगड़ा चलो हो जाएगा नंबर एक नंबर दो बाइस क्लिप अफ टंग वह अपने पार्टरों को मालूम होसा मतलब कभी बोलते बोलते को किसी का नाम ले लिया जिसके साथ मैं फेंटाजिस करें उसका नाम आगए नंबर तीन कभी नीन में पती आपके बाज़े में सो रहा है और नीन में कभी सपने में उसका नाम ले रहे तो प्राब्लेम हो सकता है तो यह कभी कंफेस नहीं करना है बोलने का नहीं है कभी स्लिप अफ टंग नहीं होना चीए नहीं तो फिर यह प्राब्लेम हो सकता है तो क किसी के साथ में मजा आएंगा ऐसा उनको लगता है मजा आता भी होंगा मतलब फिजिकली सेक्स कर रहे है लीगल पाइटनर के साथ में एक के साथ में और कलपना में और किसी के साथ में सम्मुक कर रहे हैं तो यह दोनों में भी कौम कौमन है और गलत उसमें कुछ भी नहीं है बहुत सारे लोग करते रहते हैं सिर्फ इतना यह है कि confess नहीं करना है अब समझो confess कर लिया या बोल लिया ऐसा कुछ मालूमात हो गया तो भी ठीक है आप बोल सकते कि ठीक है मैंने ऐसा किया है और दोबारा ऐसा मैं करूंगी नहीं या करूंगा नहीं जो भी यहां बोल रहे हैं जो भी वक्ति है और इसके बाद में आप confess करके बाद में बंद कर सकते हैं यह आपको अच्छा लगा तो जो लोगों को शेर करो थैंक्यू वरी मैच सेक्स समस्याओं के बारे में मेरे काफी सारे वीडियो जैं उसका आपने एक आउनलाइन वीडियो रेकॉर्डिंग करके वर्क्शॉप एक कोर्स बना हुआ है वो कोर्स जो है आउनलाइन कोर्स उसमें करीकरी सांट वीडियो है और उसमें हिपनाडिस्म की भी है कि हिपनाडिस्म के माध्यम से नपुन सकत्व शिगरपतन ये कैसे ठीक करना और काफी सारी सेक्स समस्याओं के बारे में जानकरी दीवी है वो समस्याओं की जानकरी से आपकी सभी सेक्स समस्याओं का समाधान हो सकता है तो ये आप online recording course जो है तो ये online recorded course आप हमारे एप से ले सकते हैं उसका description निकिज़े दिया ओए link दिवी आप की और वैसे ही आप telegram group से आप जुड़ जाते हैं हमारे WhatsApp group से जुड़ जाते हैं या website से तो आपको ये online course के बारे में जानकरी हो जाएगी ये online course करके आपके सभी समस्याओं का समाधन हो जाएगा आप निचे दिए नंबर दिए उसके उपर भी call करके वो online course खरीच सकते हैं इंस्टा मुझो की भी link दी हुए उसमें आप direct payment कर सकते हैं Thank you very much कर दो कर दो कर दो कर दो जाते हैं